मुस्लिम अधिक्री ना लगना थाई शकेशे ना मुदे तीखी प्रतिक्रिया देश नी राजधाने दिल्ली मापन संभाई रही शे जिया हमारा समधता निरव जोशी ओल इंडिया डेमोक्राटिक अस्टेशिशन आवाइस प्रेसिदेंट मेमुना मुला साथिवाचीत करिया दी आओ संभाई नमस्कार दिली में मेरे साथ है मेमुना मुला जो की आड़वा करके एक संस्ता है उसकी उपादिक्स है और वो महिलाओ की अधिकारों के लिए लड़क चलाती है ये सोशल एक्टिविस हमें बताएगी कि बुज़ात हाई कोट का जो रूलिंग आया है कि पंदा साल की मुस्लिम लड़की शादी कर सकती है तो इसके बारे में क्या इंपेट होगा इनके और हमें बताएगी नमस्कार जहां तक हाई कोट के जज्ज्मेंट का सवाल है मैं नहीं जानती के हाई कोट ने इस तरहां का जज्ज्मेंट क्यों दिया है मैं उनके कामों में इंटिफेर नहीं कर सकती हूँ लेकिन मैं इतना जरूर चानती हूँ कि एडवा सभी हिंदुस्तान के लोगों के लिए जो कानून चाहती है वो बेस्ट है हमारे एक अंडुस्टैंडिंग पे जिसको हम कहते हैं इकल राइट्स इकल लॉज और उसके तहट हमारा ये मानना है कि हम सब को हिंदुस्तान के जो कानून है उनको मानकर चलना है और डेफिनिटली जहां तक शादी की उम्र का सवाल है उस सवाल को हम मानते हैं कि हिंदुस्तान का कानून जो अठारा साल की उम्र तै करता है वो हिंदुस्तान के सभी शहरियों पर सभी नागरिकों पर और सभी लड़कियों पर लागू होती है हम मुस्लिम परसनल लौ पर कोई टिपनी नहीं करेंगे हर कम्यूनिटी को हक है कि उसका अपना परसनल लौ हो और मुस्लिम कम्यूनिटी का भी अपना परसनल लौ है इसलिए उस पे हमारा कोई कॉमेंट नहीं है हम इस चीज़ का आदर करते हैं कि हर एक का अपना परसनल लाँ हो सकता है लेकिन जहां तक शादी की उम्र का सवाल है डेफिनिटली इससे बहुत इंपेक्ट पड़ेगा अब बता सकते हैं कैसे कैसे इंपेक्ट पड़ेगा तो डेफिनिटली पहली चीज़ ही अगर ले ले कि कम उम्र लड़की की शादी होगी तो ना वो शारिरिक रूप से शादी के लिए तयार है हमारे हिसाब से हम भी महिलाओं और बच्चों के बीच में काम करते हैं तो हमें भी इस चीज़ का कुछ अंदाजा है ना ही मानसिक रूप से तयार होगी एक तो सबसे पहला सवाल ये है दूसरा ये है कि आप सोचिए पंदरा साल की बच्ची हम तो बच्ची ही कहेंगे पंदरा साल की बच्ची तालीम हासिल करें शिक्षा प्राप्त करें ये पंदरा साल की उमर में 15 साल की उमर में कौन सी क्लास में होगी आप सोचो नवी क्लास में होगी नौवी दस्वी में होगी उस वक्त अगर उसकी शादी होगी तो आप भी जानते हैं कितनी लड़कियां शादी के बाद अगर उस उमर में या उसे कम उमर में शादी हो जाए तो कितनी लड़कियां पढ़ पाएंगी अगर कोई 25 साल की लड़की है और वो MSC करके MFIL करके और PhD कर रही है और उसकी शादी हो जाती है वो definitely PhD परसू कर सकती है शायद बाद में लेकिन जहां तक इस उमर में सवाल है तो आप सोची उसकी तो पढ़ाई गई तो वैसे ही मुसल्मान लड़कियों की तालीम शिक्षा तो आप जानते हैं कितनी कम है उपर से अगर आप उनकी जल्दी जल्दी शादी कर देंगे तो उनकी शिक्षा पर तो definitely बहुत बड़ा इंपक्ट पड़ेगा अच्छा मुमिना जी जी आप बता रहे हैं कि आप एड़वा संस्ता की जो उपाद्यक सा रही है आप अलग-अलग चैप्टर भी होंगे अलग-अलग राज्यों में और आप खुद मुसलिम है एक मुसलिम महिला है तो आप बताएंगे कौन-कौन से राज्ये है आपको अगर ध्यान में आये हो आपके कार्यकाल में कि ऐसी राज्ये भारत के गुजराद या जो भी राजस्तान के लेकर सब जहां पे बड़ी मातरा में थोड़े मुसलिम लड़कियों की साथ चोटी उमर में शादी हो जाती या वो सिवन्चित रहती या अपने बेजिक राइट सिवन्चित होती कुछ बताएंगे एडवा आपने दो सवाल एक साथ किये हैं एडवा की जहां तक शाखाओं का सवाल है एडवा की शाखाएं हमारे चैप्टर्स हर स्टेट में हैं तो मैं दिल्ली स्टेट से तालोख रखती हूं हमारे चैप्टर्स हर स्टेट में हमारी कमिटी बोलते हैं हम दिल्ली स्टेट कमिटी है तो मुमिन अजी ना आपने सामने आने मुमिन अजी नू कहूं छे के लौ एक जग्याए छे परन्तु लगने नी खरी उम्बर तो अठार वर्ष छे शू के शुरू छो भाई बिल्कुल जहां सुधिया देश मां समान सिविल कोड नथी क्या सुधिया मुसल्मान पोते उमान से कमें तो गमेतिय काईदों है देशनों हमें सरीयत ना अधारू पर चाली है एमने सरीयत पंदर वर्ष गरने तो आप देश मा कही तो बैलेंस राशिय आप अपंदर वर्ष ना लगनना कानने देश मां आवनारी भावीश मां जे समश्या से सवती मोटी वस्ती वधारो वस्ती वधारो पंदर वर्ष ने बंदान ना थी आवे हूं मारी दिक्रीन पंदर वर्ष मा ना थी परना वी तो तो तमें उँग कबूल करो के भारत ना बंदान मां लगनना के काईदों छे यह बराबर छे यह नहीं मानी शो हैं तो तुमालद भारत ना बार लगनना काईदा ने महीं मनियता काया यह बरी आप अधर वा स्रियत ने ब्रबार्ष एट्ला मटक्रे उखलों से यह लोगतान पें तुमारे कभूल करू जे यह बारत ना बहुता यसीन ना कउल्दोपली ने शोंकिंशन के बर इंडिवस कुरान नो खुम जिस पर इस्लाम इस ते वे अप लाइफ चे एमों कोई चेंज नी किसी जे जिए जोगे तो यह जोगे तो यह जोगे श्याव प्रफिश प्रफिश पर आप जोड़ा उनिफर्म से युनिफर्म कोड़ना है तैसे पारे बीज़ा में जोगा तरो चे मारा जज़्में मां साचु चेंजम साइब को करी ती तो अब महरे साइब ने पूचु चे के भले इस अगुड लॉयर एमने वफादारी करी हमना असिल जादे बहुन महरे आजे पूचु चे के साइब जारे तम ने देखा तो तू के आच रोकरी पंदे सतर वरस ने तरन महिन परिया दिये पोते शरियत मानी अनि लगना वी श्रूच अब करें आगे अधि पाल लगने विरुद फरियात करी नदी फक्त बग़र यहां और जो करें जिए सब्सक्राइब करी ने यहां करी को पाल ने बद्दो आए चे चो एक्वान आधा ने उनक्ट ने ने बाट मुस्रीम दिक़िन निवाद मते कर फेकोड नाविया चो आपनी बद्धी बेनो आपने पॉलिटिक्स में मुखी देशे एना करता आपनी जम बेने पोता नी दिक्री माटे व्यवस्तित करिए एना आपनी बद्धी बेनो आपनी बद्धी जाए एना पॉलिटिक्स मेश्तित काईदा थी पंड सुरक्षा मढें काईदा थी पंड इने सुरक्षा सच्वाए नी बद्धी बहरत के मंद्धा ना करा है और आप आपने जेनरलाइजाराइज जा वार्शन मेटर एज है दो बुस्लिम अधर्वादर मु जोई गांस्टर्स एने की दू के मारे जरे आवाद तो जागरूत समाज मां जो आमाड़े छी जागरूत ना थी ए तो शरीप मुझे पचाल शेले ना मतर आपकर एचिए अमें जिए अमें जिए अमाट इसलिक आम काम करिये छी अधिक लिए ट्राइग त्राइग तया रिए शरी पेट करो जूँ के जा शुदी आपना पॉलिटीशन जो आगें तो आपने उनिफॉर्म से दूद आउसे गया तो यह प्रब्लम था आप अना मा प्रब्लम नहीं सहां हमारे प्रपर्टी बेन ओन और प्रपर्टी मात आज कल बुए प्रपर्लम थैं कर्पर्ट तो समान सिविल कोड एकज आनो सुखद उकेल जो कैसे का लोयर जे आवाला लोयर हो है तेले को बेनों माता थड़ू का रहे तो भली थाए ये बारो भी जो कंपूशन छे एचे अधिकर ने कमिट करेंगे विचारी बहुत कहने है तो प्रहिशन तरो प्रीज पोगोच से जे चे अने चालवा दो ने राषी का रही जो पर्सनल एक इंदू संसर्थीधी तो सजुंट करेंगा यृथ जीवान हो अधिकार जे एकिए घे टो बाप बाप मेरिचे अवेन में मेरा समय आधरे सेना एक्राट शिए अभारिवाद सामपर सो अमें as a Muslim NGO not Muslim like we are working for everyone तो हमें एज सेमिनार मा करिये छिए ग्रासूट लेवल लेडीज ने बदाने भेगा करी ने ए मच कहिए छिए कि पहले तमें एजुकेशन मा जाओ पंदर वरश मा लगन करी ने तमारे शू मढवानों छिए तमें पहला बढ़ा हो बढ़ा हो पची ना तो है तो सूझे कि पंदर वरश मा लगन को आपी दई है जो आंच अर्शालों आँछ थारों आंच अपर करी एज्चे भंचोर भायर वह जो जो को भी जुन के आवर सुप और अधियर को देट संस्कर अग्रावज संस्क्रार करो तो तो देट वॉट इद्थे यह जो सब्सक्राव करो तो देट जो ब्रेंवसिंग्ध गूरेश रखाया हैं वह जो कानुन ने काईदानी आठी घुटी माने रूठी रिवाजों छे तैना थी बार आवनी जरूरूर छे आपने पोते जगरूत है आपने समाज में आगर जगराई करी शें आचर्चा ने अन्हीं चालेश अमारी साथे जुड़ाया लहो नमस्कार झाल